हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ पे हम हमें Telegram, Twitter, Insta फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज आपको पता है संडे था, तो संडे को हमेशा हम एक क्लास रखते हैं और जिन्होंने क्लास में वीडियो को शेयर किया था उनका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जो हमारे वीडियो को शेयर करते हैं सिर्फ उन्हीं को ही क्लास का लिंक मिलता है। तो अगर आप चाहते हो क्लास का लिंक लेना तो भाई डेफिनेटली इस वीडियो को और हमारे दूसरे वीडियो को शेयर करो फेसबुक, ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप में। और शेयर करने के बाद हमें हाई भेजो कहाँ पर, इंस्टाग्राम चैनल पर या आईडी पर जो है we are stocks करके, या उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो दोस्तों जैसे आपको पता है सुबह मैंने एक स्ट्रैटेजी शेयर की थी जिसका नाम था आप कैसे प्रमोटर होल्डिंग को देखते हुए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो दोस्तों। और हमारा एक मित्र है, उन्होंने हमें ये स्टॉक रिकमेंड सजेस्ट किया है। उन्होंने बताया कि इस स्टॉक में 35% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग जंप हुई है, 35% के आसपास। तो देख लेते हैं कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बेसिकली जो ये स्टॉक है N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है। इसका काम का दोस्तों एक एंटरटेनमेंट का काम है, थ्री डी और एनिमेशन का काम करती है। आप बोल सकते हो इन शॉर्ट ये मूवी प्रोडक्शन का काम करती है, ठीक है। और कंपनी के बारे में हॉट डीप में जाने के लिए आपको वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को अंत तक डेफिनेटली देखना, कुछ ना कुछ सीखने को मिला है। क्योंकि जिन लोगों ने सुबह की क्लास नहीं ले पाया तो उसका छोटा सा आप बोल सकते हो हिंट मैं इस वीडियो के माध्यम से ऐड कर दूंगा। और जिन्होंने सुबह क्लास देखी थी तो डेफिनेटली आप बोल सकते हो उनका आज होमवर्क भी हो गया, क्योंकि एक स्टॉक हमें मिल चुका है जिसमें प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज़ हुई है और वो स्ट्रैटेजी जो सुबह बताई थी आप इसमें अप्लाई करके देख सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, कुछ समझ आएगा तो लाइक कर देना। लाइक करने से आपका क्या मिलता है, हमें अप्रिशिएशन मिलता है, मोटिवेट करता है, मैं मुझे मुझे मोटिवेट करता है आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहूँ रोज़ाना, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली आप लाइक करो और नीचे कमेंट करके बताओ आपको कैसे स्टॉक्स के ऊपर वीडियो चाहिए, या आप खुद के कुछ स्टॉक्स है आपके पास उसको भी आप नीचे कमेंट कर सकते हो। डेफिनेटली सूनर और लेटर उसके ऊपर वीडियो बन जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ आप देख सकते हो Prime Focus Limited N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है। पी फोकस करके इसका कोड है और स्टॉक का प्राइस अभी छियासठ रुपये चल रहा है। अगर बात करता हूँ स्टॉक के ऑल टाइम चार्ट की तो स्टॉक ने एक सौ तैंतालीस रुपये का हाई लगाया था और 2009 के आसपास छः रुपये का लो भी लगाया था। और दोस्तों 2009 के बाद से स्टॉक एक लगातार हायर हाइज का पैटर्न बना रहा है। अगर आप ध्यान से देखोगे स्टॉक में एक अच्छा खासा डबल बॉटम का फॉर्मेशन हुआ है सेम प्राइस के आसपास 28 और 25 रुपीज़ के आसपास। देख सकते हो 2020 में स्टॉक ने सेम प्राइस का सपोर्ट लिया है अट्ठाईस रुपये और तीस रुपये के आसपास। तो मतलब स्टॉक एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन भी कर रहा है और एक हाई राइज का पैटर्न भी ये स्टॉक बना रहा है, जो हमें बहुत क्लियर साइन दे रहा है कि डेफिनेटली ये स्टॉक अपना ये लास्ट स्विंग टेस्ट कर सकता है, जो लास्ट स्विंग निकल के आता है सौ रुपये के ऊपर। लेकिन दोस्तों ये तो टेक्निकल बात हो गई, अब बात करते हैं फंडामेंटल कि कंपनी फंडामेंटल कैसे साउंड कर रही है, कंपनी is a profitable और not, share holding pattern कैसा है। हाँ दोस्तों, कंपनी के आप बोल सकते हो hundred percent, I mean thirty five percent का जंप आया है, लेकिन एक बात को ध्यान रख लेना जो अभी आपके साथ रिवील करूँगा, ऑलमोस्ट सौ परसेंट के आसपास प्रमोटर होल्डिंग प्लेज हो रखी है, मतलब गिरवी रखी हुई है। तो ये एक चिंता का विषय हो सकता है बस, इसलिए मैं इस स्टॉक के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि आप बोल सकते हो दिखाया तो हमें जा रहा है कि प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज़ हो रही है, लेकिन उसमें प्लेज भी हो रखा है बहुत सारा माल। तो बात को समझो, अभी आपको दिखाता हूँ, डेफिनेटली आपको उसका उत्तर मिल जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हो प्राइम फोकस लिमिटेड की मैंने वेबसाइट खोल रखी है। जैसे मैंने आपको बतलाया था मेनली जो उनका काम है एंटरटेनमेंट एंड मीडिया का काम है। आप देख सकते हो थ्री डी एनिमेशन और पोस्ट प्रोडक्शन का ये काम करती है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप इस स्टॉक को अपने ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो, आपको उसका बिजनेस समझ आ गया और बिजनेस आपको पता है इसका लॉन्ग लास्टिंग है। जब जब तक हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री हॉलीवुड इंडस्ट्री चल रही है डेफिनेटली इस, इसका भी कारोबार चलेगा और इसका स्टॉक का प्राइस डेफिनेटली ऊपर जा सकता है। तो बिजनेस आप बोल सकते हो कि बिजनेस का ए वन है, उसमें तो कोई शक नहीं है भाई, ठीक है। दोस्तों अब बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस की, प्राइम फोकस लिमिटेड की। जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था N S C B S C दोनों में कामकाज होता है। उन्नीस करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, काफ़ी पुरानी कंपनी है, 2000 पहले से ये स्टॉक लिस्ट हुआ था, राइट, और 2000 पहले से ये कंपनी कामकाज कर रही है। और पैंसठ रुपये का अभी प्राइस चल रहा है स्टॉक का, और पचहत्तर रुपये के आसपास का स्टॉक का रजिस्टेंस एरिया मतलब फिफ्टी टू वीक हाई है और सत्रह रुपये के आसपास का लो है, राइट। अगर बात करते हो स्टॉक में क्या बढ़िया है दोस्तों, आप देख सकते हो कंपनी आपको लगातार डिविडेंड नहीं दे रही है। फेस वैल्यू एक रुपये के आसपास है, आर ओ सी दोस्तों आप देख सकते हो थ्री परसेंट के आसपास है और आर ओ ई नेगेटिव दिखा रहा है आपको। और साथ में दोस्तों देखिए सबसे main point pledge percentage hundred percent का प्लेज है, इसलिए मैंने इसको रेड करा हुआ है, ठीक है, मतलब प्रमोटर होल्डिंग प्लेज है, ठीक है। पर इसमें यही एक नेगेटिव पॉइंट मुझे नज़र आ रहा है, प्रमोटर होल्डिंग प्लेज है। बस आपको थोड़ा ध्यानपूर्वक स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप स्टॉक को इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, अगर आपका मन कहता है तो डेफिनेटली कर सकते हो। या इसके अलावा अगर आपको कुछ और स्टॉक्स मिलते हैं जिसमें प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज हुई, जैसे आपको पता है लास्ट वीडियो में मैंने लास्ट वीक मैंने एक और वीडियो बनाया था जिसमें 65% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज हुई थी, ठीक है। वो स्टॉक पच्चीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, पच्चीस से तीस रुपये के आसपास। तो चाहो इस स्टॉक के इसको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट ना करके आप उस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर दो, क्योंकि इसमें ये सिर्फ एक ये नेगेटिव रीजन ये है, बाकी सब कुछ ठीक ही लग रहा है। देखते आगे और क्या ठीक है और क्या बेकार है, ठीक।
तो आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने प्राइम फोकस का हॉर्स के बारे में जान लेते हैं। आप देख सकते हो 35 परसेंट के आसपास लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज हुई है, राइट। कंपनी की जो मीडियम सेल्स ग्रोथ है पंद्रह परसेंट के आसपास है, ठीक ठाक है, राइट। अगर हम बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने दिसंबर क्वार्टर के प्रॉफिट खोल रखे, पाँच सौ अठासी करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ था और उससे पहले छः सौ बावन करोड़ का सितंबर क्वार्टर में प्रॉफिट कंपनी ने दिखाया था। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी को माइनस छब्बीस करोड़ के आसपास का लॉस हुआ था और उससे पहले एक करोड़ का प्रॉफिट हुआ था और उससे पहले चार करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। मतलब कंपनी कभी आपको प्रॉफिट देती है, कभी आपको लॉस देती है। मतलब कंपनी आप बोल सकते हो एक कंसोलिडेशन फेज में जा रखी है इसी वजह से, क्योंकि कंपनी कभी आपको प्रॉफिट देती है, कभी आपको लॉस देती है। आपने चार्ट देख ही लिया है, स्टॉक्स का लगातार एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, ठीक। अगर बात करता हूँ प्रॉफिट एंड लॉस की, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के जो सेल्स है दो हज़ार जून दो हज़ार पंद्रह के आसपास सोलह सौ करोड़ थी और सेल्स थोड़ी कम हुई थी, तो, थोड़ी कमी देखने को मिली थी मार्च दो हज़ार सोलह के आसपास, लेकिन दोबारा से इन्होंने इसको पकड़ा और देख सकते हो सेल्स लगातार बढ़ रही है। लेकिन करंट टी में जो सेल है मात्र छब्बीस सौ करोड़ के आसपास है और लास्ट एफ आई ट्वेंटी में उनतीस सौ करोड़ के आसपास की कंपनी को सेल्स देखने को मिली थी। अगर बात करते हैं प्रॉफिट की, तो आप देख सकते हो स्क्रीन में कंपनी लगातार आपको एफ आई ट्वेंटी में एक सौ बत्तीस करोड़ का लॉस है। अगर ये बात करते हैं लॉस क्यों हुआ है, तो एक बार एक्सपेंस देख लेते हैं कंपनी के एक्सपेंस ठीक है और अदर इनकम ठीक है। इंटरेस्ट, जी हाँ दोस्तों, कंपनी का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है, मतलब कंपनी के पास डेट बहुत ज़्यादा होगा, इसी वजह से ये लॉस आपको देखने को मिला है। समहाउ अगर कंपनी अपना डेट चुका देती है, जिसके चांसेस बहुत लेस लग रहे हैं, अगर चुका देती है तो डेफिनेटली ये प्रॉफिट आपको माइनस एक सौ बत्तीस नहीं होता, ये प्लस का दो सौ और तीन सौ करोड़ हो सकता था, ठीक। अगर बात करता हूँ लास्ट ईयर के एफ आई नाइनटीन में तो लॉस ही था, मतलब लगातार कंपनी लॉस मेकिंग है। लेकिन दोस्तों अच्छी बात है कि करंट टी टी एम में कंपनी थोड़ा लेस लॉस दिखाया है, ठीक है, एज़ कंपेरिजन लास्ट ईयर, ठीक। अगर बात करते हैं कंपनी में और क्या अच्छा है, तो बैलेंस शीट मैंने खोल रखी है, आप देख सकते हो कंपनी के पास लोन काफ़ी ज़्यादा है और रिजर्व काफ़ी कम है, ठीक है। तो भैया एक और नेगेटिव पॉइंट आपको मिल गया, कंपनी के पास लोन बहुत ज़्यादा है। और दूसरा क्या नेगेटिव पॉइंट मिला हमें, हंड्रेड परसेंट की प्लेज होल्डिंग हो रखी है। एक तरफ से तो हमें दिखाया जा रहा है प्रमोटर की होल्डिंग बढ़ाई गई है, लेकिन एक तरफ से ये भी तो देखो उसमें दो नेगेटिव पॉइंट है जो बहुत बड़े बड़े नेगेटिव पॉइंट है। तीन हज़ार करोड़ के आसपास का लोन है और भाई उसी लोन के वजह से दो सौ तीन सौ करोड़ का तो उसको इंटरेस्ट ही पड़ जाता है साल का। तो बात को समझो, ठीक है। अगर आर ओ सी तो चलो छोड़ो उसको, शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं दोस्तों। आप देख सकते हो जैसे आपको बताया प्रमोटर होल्डिंग बढ़ी है, सत्तर परसेंट तक हो चुकी है और पब्लिक की होल्डिंग आप देख सकते हो एट्टी परसेंट हो गई है। दोस्तों अगर आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, मेरे हिसाब से मैं स्टॉक को देखिए फाइनेंशियली मैं दस में से सिर्फ चार अंक देना चाहूँगा, लेकिन अगर टेक्निकल में बात करूँ तो हमें स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, मैं आप पर छोड़ता हूँ। लेकिन अगर मैं आपके जगह होता तो मैं सीरियसली बता रहा हूँ, जो छब्बीस रुपये का स्टॉक मैंने आपको दिया था पहले, उसमें मैं ज़रूर इन्वेस्टमेंट करता। और इसमें अगर मैं चाहता ना तो मात्र ज़्यादा बड़ा पैसा नहीं लगाता, ठीक है। जो मेरे मंथली सिप जाती है किसी स्टॉक में, मान लीजिए मैं हज़ार रुपये किसी स्टॉक में मंथली सिप करता हूँ, तो मैं क्या करता, मात्र हज़ार रुपये इस स्टॉक में सिप लगा के भूल जाता, ठीक है। क्योंकि मुझे पता है स्टॉक, अगर आप किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो म्यूचुअल फंड से ज़्यादा रिटर्न आपको दे सकता है, बात को समझो, ठीक है। तो मैं हज़ार रुपये ज़्यादा स्टॉक में शायद नहीं लगाता, क्योंकि मुझे पता है कि ये स्टॉक इतना अच्छा नहीं है। क्योंकि क्यों अच्छा नहीं है, कंपनी में डेट ज़्यादा है और प्रमोटर होल्डिंग प्लेज है पूरी की पूरी, ठीक है। तो इसका कोई सेंस नहीं बनता है कि मालिकों ने अपनी होल्डिंग बढ़ा दी है, ठीक है। अब बात करते हैं टेक्निकल चार्ट। अगर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करना ही करना है तो आप चार्ट देख लो, उसके बेसिस में आप देख लेते हैं क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट है और हमें कहाँ एंट्री के लिए स्टॉक में वेट करना चाहिए। आप देख सकते हो मैंने इसमें भी आपको दो चार्ट दिखाऊंगा। ये अभी मैंने वीकली चार्ट खोला हुआ है, तो स्टॉक ने एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है। आप देख सकते हैं ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है इधर, तो यहाँ पर स्टॉक एक बाय जोन एक्टिवेट हुआ था, ठीक है। तो मतलब ट्रेंड लाइन हमें कह रहा है कि हम स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। अगर बात करते छोटे इसमें, तो आप दोस्तों देख सकते हो मैंने इसको छोटा कर दिया है, ठीक है, एकदम छोटा कर दिया। ट्रेंड लाइन भी आपको दिख रही है, ये ट्रेंड लाइन के आसपास स्टॉक सपोर्ट लेके दोबारा ऊपर गया है। अब दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था सुबह की स्ट्रेटजी, तो मैंने आपको क्या बताया, जब भी प्रमोटर अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करते तो आपको करना क्या होता है, आप ना उसके स्विंग, जो स्विंग हाई है और स्विंग लो है उनको मार्क कर लो। तो मैंने इसमें मार्क कर लिया स्विंग हाई और स्विंग लो, ठीक है। इसका स्विंग हाई ये रहा और स्विंग लो ये रहा। अब इसमें आप दो काम कर सकते हो, या तो आप स्टॉक को बाय करो छिहत्तर रुपये के ऊपर, ठीक है, उससे पहले मत करो, इग्नोर छोड़ दो। छिहत्तर रुपये जब जाए तभी आप स्टॉक को बाय करो। छिहत्तर मतलब ये इसका जो हाई है स्विंग का, इसके ऊपर एक रुपये या दो परसेंट का आप लगा सकते हो बफर, मतलब छिहत्तर रुपये अगर हाई है तो आप सतहत्तर अठहत्तर रुपये में बाय करो, उससे पहले मत करो। अगर ये सतहत्तर अठहत्तर रुपये तोड़ देता है तो हम डेफिनेटली स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करेंगे। ये एक सेफ प्लेयर कर सकता है, लेकिन जो रिस्क ले सकते हैं, ठीक है, जो रिस्क ले सकते हैं, तो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट एंट्री होगी भाई। ये मैंने लाइन ड्रॉ कर रखी है तिरपन रुपये और चौवन रुपये। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से चौवन से पचपन रुपये के आसपास या पचपन से साठ रुपये के आसपास सबसे बेस्ट एंट्री होगी इस स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट करने की। आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो चौवालीस रुपये के नीचे, ठीक है, आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो चौवालीस रुपये के नीचे, ठीक है, ठीक है भाई। तो आप चौवालीस रुपये के नीचे का अपना स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो। पचपन रुपये साठ रुपये के रेंज में आप स्टॉक को बाय कर सकते हो। अगर आपको सेफ खेलना है तो आप छिहत्तर रुपये के ऊपर बाय करो। तो सुबह जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आप चाहो तो छिहत्तर रुपये के ऊपर ही स्टॉक को बाय करो, ठीक है। सुबह की स्ट्रैटेजी बताई थी मैंने, स्विंग हाई और स्विंग लो, तो उसमें हमारा स्टॉप लॉस जाएगा चौवालीस रुपये के आसपास। लेकिन जो रिस्क ले सकते हैं वो स्टॉक को पचपन रुपये के आसपास बाय और साठ रुपये के आसपास बाय करके चल सकते हैं। तो भैया यहाँ पर दो प्रकार की स्ट्रैटेजी होती है, अब आपको देखना है आप किस कैटेगरी में फॉलो करते हो। आप अगर अग्रेसिव ट्रेडर हो तो डेफिनेटली आप पचपन साठ में बाय करके चल सकते हो, मात्र चौवालीस रुपये का हमारा स्टॉप हो जाएगा। अगर आप सेफ ट्रेडर हो, आप अपना पैसा बचाना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, आप थोड़ा वेट करोगे, छिहत्तर रुपये के ऊपर बाय करोगे, जब ये ब्रेक कर देगा, जब ब्रेकआउट हो जाएगा। तो मर्जी आपकी है, अगर पहले बाय करोगे तो प्रॉफिट ज़्यादा है, बाद में बाय करोगे तो प्रॉफिट कम है, लेकिन रिस्क कम है। बात को समझो, अब आपकी मर्जी आपको क्या करना है। तो भाई मेरे हिसाब से मैंने आपको आंसर दे दिया है जो मैं आपको डिलीवर करना चाहता था, ठीक है। प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट प्लेज है और कंपनी के डेट बहुत ज़्यादा है, जिस वजह से कंपनी को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ता है। अगर इंटरेस्ट नहीं होता, मतलब डेट नहीं होता कंपनी में, तो डेफिनेटली भाई मैं स्टॉक में डेफिनेटली बड़ा अमाउंट लगा सकता था। लेकिन मैंने आपको जैसे बताया ना, अगर आपकी मंथली सिर्फ जाती है हज़ार दो हज़ार रुपये जो भी जाती है, आप वो हज़ार दो हज़ार रुपये स्टॉक में ना डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में ना डाल के या स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो इस वाले स्टॉक में।
ठीक है, तो भाई इस वीडियो को यहाँ समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको आपका आंसर उत्तर मिल गया होगा। और अगर आप क्लास को में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, अगर आपको लिंक चाहिए वाला, तो डेफिनेटली वीडियो को शेयर करो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सअप, और हमें टैग करो या मैसेज करो हमारे वी आर स्टॉक करके चैनल पर, जो हमारे इंस्टाग्राम पर है। चलो बाय बाय।